तो दोस्तों, आज मैं एक एक्शन क्राइम ड्रामा मूवी को एक्सप्लेन करने वाली हूँ, जिसका नाम है Convict Movie के स्टार्टिंग सीन में हम देखते हैं कि रे फ्रांसिस नाम का एक सोल्जर अपने सर्विस को खत्म कर अपनी गर्लफ्रेंड से शादी कर सेटल होने का इरादा कर कहीं जाने लगता है। दूसरे सीन में हमें केली दिखाई देती है, जो रे को याद करते हुए एक लेक साइड एरिया में बैठी होती है। केली को सरप्राइज देने रे वहाँ बिना कुछ इन्फॉर्म करे आ जाता है। उसे देख केली काफी खुश हो जाती है। फिर वो दोनों घर जाने निकलते हैं। जैसे ही वो अपनी कार में बैठने लगते हैं, तब केली को याद आता है कि उसने अपनी डायरी वही लेक साइड गलती से छोड़ दी है। उसे लाने रे चला जाता है। तभी कार के पास कुछ बिगड़े शहजादे आ जाते हैं जो केली को छेड़ने लगते हैं। इसी बीच रे वहां आकर उन बिगड़े लड़कों को इग्नोर कर वहां से केली संग निकलने लगता है। ये देख उनमें से एक फॉक्स नाम का लड़का केली बेटे साइड आकर अपनी पैंट उतारने लगता है। ये नजारा देख रे का सर घूम जाता है और वो फॉक्स को सबक सिखाने कार से बाहर आकर उसे पीटने लगता है। इसी बीच फॉक्स का दोस्त भी उस झगड़े में कूद जाता है, मगर एक ट्रेंड सोल्जर के सामने वो दोनों कमजोर पड़ जाते हैं। फिर फॉक्स अपने पास वाला चाकू निकालकर रे पर पीछे से हमला कर देता है, जिसे रे काफी आसानी से बचा लेता है, मगर गलती से वो चाकू फॉक्स को ही लगकर उसकी मौत हो जाती है। ये देख उसका दोस्त भाग जाता है तो रे भी वह केली संग घर निकल आता है। अगले दिन रे अपने लॉयर को जाकर सारी बात बताता है। तब वो उसे समझाता है कि अगर तुमने उस लड़के को हॉस्पिटल शिफ्ट किया होता तो शायद तुम्हारे बचने के चांसेस थे, अब तुम्हें सरेंडर होना ही होगा, मगर जैसे कि एक केस मोलेस्टेशन का है तो मैं तुम्हारी सजा कम से कम करवा दूंगा। कोई ऑप्शन न होने की वजह से रे सरेंडर हो जाता है, जिसके बाद ट्रायल शुरू होता है और उसे कोर्ट बेनिफिट ऑफ डाउट देते हुए सिर्फ डेढ़ साल की सजा सुनाई जाती है। उसे काटने और नॉर्थर्न सेंट्रल जेल में चला जाता है। इसी बीच फॉक्स के डैडी हार्वी रे को ही दोषी मानते हुए और उसे बर्बाद करने नॉर्थर्न सेंट्रल जेल के जेलर जैक को काफी पैसे देकर उसे बताते हैं कि रे की पूरी जिंदगी अब यही बीतनी चाहिए। अगले सीन में हम देखते हैं कि रे को अन्य कैदियों संग उस जेल में लाया जाता है। उनको इंट्रो और चेकिंग रिको नाम का एक खड़ूस ऑफिसर कर रहा होता है। वो सबके संग काफी बुरे तरीके से बिहेव कर रहा होता है। तभी रे उसको ह्यूमन राइट्स के बारे में भी कुछ बातें बताता है। उनको सुनते ही रिको उसे काफी बुरी तरीके से पीट कर उसे अपने बराक में भेज देता है।
अगले दिन रे को विलियम नाम का वार्डन वहां के जेलर जैक के पास ले जाता है। जैक को उससे बातचीत के दौरान पता चलता है कि रे ने मिलिट्री की सर्विस की हुई है। इस वजह से इम्प्रेस होकर जैक वार्डन को रे के साथ सॉफ्ट बर्ताव रखने बोलता है। वार्डन विलियम भी रे को लाइब्रेरी में हेल्पर की जॉब अलॉट करते हैं। अपने फ्री टाइम में जब रे ग्राउंड में घूमने निकलता है तब उसकी टक्कर अचानक से टोनी नाम के एक दूसरे कैदी से हो जाती है। वो कैदी अपना रोब जमाते हुए रे को पीटने की कोशिश करता है, मगर रे अपने आप को बचा लेता है। तभी वहाँ माजेन नाम का एक अन्य कैदी आ जाता है जो ड्रग डीलर था और अब अपनी सजा वहां काट रहा था। दरअसल उस जेल में दो ग्रुप्स होते हैं, जिसमें से एक ग्रुप का लीडर माजिन होता है, दूसरे ग्रुप का लीडर टोनी होता है। अब रे को अपने ग्रुप में शामिल करने के लिए माजिन उसकी साइड लेते हुए टोनी से बहस शुरू कर देता है। इसी बीच उस बहस को रोकने विलियम वहां आकर सबको अपने अपने बराक जाने बोलता है। अगले दिन रे को लाइब्रेरी में डेविड नाम का एक अन्य कैदी काम में मदद करने लगता है, जिस वजह से उन दोनों में दोस्ती हो जाती है। जेल में एक बार फिर रे का सामना टोनी के गैंग के कुछ मेंबर संग हो जाता है, मगर रे उनसे बहस किए बिना अपने सेल में लौट के अपनी डायरी पढ़ने लगता है। उन दूसरे कैदियों के कंप्लेंट्स के बाद ऑफिसर रिको वह अपने साथी विक्टर और फ्रेडी संग आकर चेकिंग करने लगता है। उस दौरान उस डायरी में से केली के फोटो को देखकर कुछ अश्लील हरकतें करने लगता है और बाद में उसे फाड़ देता है। ये देख रे को गुस्सा आता है और वो रिको को मारने जाता है। तभी विक्टर और फ्रेडी उसे पकड़ लेते हैं। रिको उसे और गुस्सा लाने के लिए अब्यूज कर मारने लगता है। फिर वो अपने ड्यूटी स्टिक से उसके सर पर मारने जा ही रहा होता है, तब विक्टर उसे रोक देता है। दरअसल ये ऑफिसर्स भी करप्ट होते हैं और वो जेलर से मिले हुए होते हैं। उनका एक ही मकसद था कि रे को टॉर्चर कर उसके हाथों से और क्राइम करवाए ताकि वो जिंदगी भर यही रहे। अगले दिन रे जब नहा रहा था तब वहाँ हैमर नामक एक स्ट्रॉन्ग गे कैदी उसके पास आकर उसके संग अश्लील हरकतें करने लगता है। रे उसके चंगुल से बचकर जेलर से उसकी जाकर शिकायत करता है। तब वो उसे बताते हैं कि ये यहाँ आम बात है, तुम्हें अपनी सेफ्टी खुद करनी होगी। ब्रेकफास्ट करते वक्त रे को वहाँ टोनी दिखता है जो उसे मार डालने की धमकी इशारों के जरिए दे रहा था। लाइब्रेरी में काम करते वक्त उसे डेविड बताता है कि उसने अपने भाई संग एक कैश वैन को लूटा था जिसमें उन्होंने चार पुलिस वालों को मारा था। उस हादसे में उसके भाई की मौत हो गई। उन पैसों को उसने एक सेफ जगह छुपाया है जिसका लोकेशन सिर्फ वही जानता है।
तभी वहाँ रिको आकर रे को बताता है कि केली उसे मिलने आई है। रे काफी एक्साइटमेंट में उसे मिलने जाता है। उनकी बातें अलॉटेड टाइम से पहले ही रिको द्वारा जानबूझकर रोक दी जाती है। शाम के वक्त रे वहाँ मोजेन के गैंग संग कार्ड्स खेलने लगता है। उसी बीच उनके बीच हंसी मजाक भी होने लगता है। ये देख टोनी को काफी गुस्सा आ जाता है। उसी बीच हैमर वहाँ रे का दोस्त डेव को तकलीफ दे रहा है, एक खबर आती है। रे वहाँ तुरंत जाकर हैमर को पीट कर डेव को बचा लेता है। तभी वहाँ रिको आकर रे को ही मारपीट के लिए जिम्मेदार मानकर उसे टॉयलेट साफ करने की ड्यूटी देता है। जब रे अपने काम को पूरा कर रहा था तभी टोनी वहां आकर उससे मारपीट करने लगता है, मगर रे एक आर्मी मैन होने के कारण उसे मात दे देता है। इसके बाद वहाँ जेलर जैक, ऑफिसर रिको और फ्रेडी आ जाते हैं। फिर वो कैमरा को कवर कर रे को काफी बुरी तरीके से मारने लगते हैं। अगले दिन जब इस बात का डिस्कशन होता है तब विक्टर उन सब ऑफिसर्स को बोलता है कि मैं अब अननेसेसरी रे को तकलीफ नहीं दूंगा, कहीं इन सब में उसकी जान न चली जाए। जब ये बात वो ऑफिसर्स जेलर जैक को बताते हैं तब वो ऑफिसर विक्टर को खत्म करने बोलता है। अगले ही दिन हमें टॉयलेट में ऑफिसर विक्टर की डेड बॉडी दिखाई जाती है, जिसे मारने का इल्जाम वहां के कैदी बीस्ट पे काफी प्लानिंग के साथ लगाया जाता है। अगले दिन जब रे अपने दोस्त डेविड के संग ऑफिसर विक्टर के मर्डर को लेकर बातें करने लगता है तब उसे डेविड बताता है कि तुम यहाँ की घटनाओं के बारे में ज्यादा सोचो मत, यहाँ कभी भी कुछ भी हो सकता है। तभी वो मोजेन के बारे में बताने लगता है कि एक काफी शातिर तरीके से जेल में रहकर अपना ड्रग्स का बिजनेस ऑपरेट कर रहा है। तभी वहाँ मोजेन के गैंग के कुछ लोग आकर क्या बातें कर रहे हो ये पूछने लगते हैं। फिर वो रे को वार्न भी करते हैं कि तुम वक्त रहते हमारे ग्रुप में शामिल हो जाओ, नहीं तो टोनी तो तुम्हें एक दिन शायद खत्म भी कर सकता है। अगली सुबह जब रे नहा रहा होता है तभी वहाँ मोजेन के गैंग वाले कुछ कैदी आ जाते हैं। पलक झपकते ही और टोनी के गैंग के एक मेंबर को मार देते हैं। जाहिर था इसका इल्जाम रे पे आ जाता, मगर वो टोनी को जाकर पूरी हकीकत बताता है, जिसे वो भी शांति से सुनकर विश्वास कर लेता है। कुछ दिनों बाद केली जब रे से मिलने वहां आती है तब रिको जानबूझकर उसे सिक्योरिटी रीजंस बताकर उसे चेक करने के बहाने से कपड़े उतारने बोलता है। केली भी झिझकते हुए अपने कपड़े उतार देती है। जब रिको उसे अंडरगारमेंट भी उतारने बोलता है तब केली जेलर से मिलने की मांग करती है, जिसे सुनकर रिको डर जाता है और उसे मिलने के लिए अलाउ करता है। रे से बातचीत के दौरान केली उसे सिर्फ इतना बताती है कि यहाँ के गार्ड्स काफी अजीब है। जब वहां से जाते वक्त रे रिको को पूछता है, तुम लोगों ने केली के साथ क्या किया? तब रिको उसे झूठ बताता है कि हमने केली को सिक्योरिटी रीजन बताकर नेकेड कर चेक किया और हमें काफी मजा आया। ये बात सुनते ही रे का खून खौल जाता है।
और वो रिको को मारने जाता है, मगर वहाँ के गार्ड्स उसे पकड़कर उसके सेल में डाल देते हैं। अगले दिन रे को मोजेन अपने सेल में बुलाकर कौन से गैंग में शामिल होना है ये डिसीजन लेने बोलता है। तब रे उसे बताता है कि मैं यहाँ सिर्फ कुछ ही दिनों के लिए आया हूँ, मुझे किसी के सपोर्ट की जरूरत नहीं है। ये सुनकर एक कैदी रे के ऊपर पीछे से हमला कर देता है, मगर स्मार्ट रे उसे अच्छे से हैंडल कर लेता है। अगले दिन जब वो डेविड संग बातें कर रहा होता है तब रिको उसे अपने संग जेल के किसी अननोन पार्ट में ले जाता है। वहां जाकर रे को बताया जाता है कि ये मोजेन का अड्डा है, वहां से वो अपना ड्रग का बिजनेस चलाता है। मोजेन उसे धमकी देता है कि तुम मेरे गैंग में शामिल हो जाओ वरना मैं केली को खत्म कर दूंगा। ये सुनकर रे होश खो बैठता है और मोजेन को मारने लगता है। तभी रिको और फ्रेडी बीच में आ जाते हैं। रे उनको भी काफी घायल कर देता है। इस हादसे के बाद जेलर जैक उसे एक अंधेरे सेल में बंद रखने के ऑर्डर्स देते हैं। वार्डन विलियम इस बात के खिलाफ थे क्योंकि वो जानते थे कि रे को जेल के दूसरे हिस्से में अनऑफिशियल तरीके से ले जाया गया था। मगर जेलर जैक उन्हें बताते हैं कि मैं यहाँ का इंचार्ज हूँ और यहाँ मेरा ही वर्ड चलेगा। बेचारे रे के साथ उस अंधेरे सेल में काफी गलत हरकतें की जाती है, जिस वजह से वो मेंटली डिस्टर्ब भी हो जाता है। कुछ दिनों बाद वार्डन विलियम उसे वहां से रिहा कर लेते हैं और फिर से पुरानी जगह ले आते हैं। रे को मेडिकल ट्रीटमेंट देकर पहले जैसे ही मेंटली स्टेबल किया जाता है। जब वार्डन विलियम उससे अकेले में ये सब तुम्हारे साथ क्यों हो रहा है इस बारे में पूछताछ करते हैं, तब रे उनको कुछ नहीं बताता क्योंकि अब उसे इस जेल में किसी पर भी विश्वास नहीं होता। वो सिर्फ अपनी सजा का समय खत्म होने का इंतजार कर रहा था। कुछ दिनों बाद रे पहले की तरह अपनी जिंदगी बेखौफ और जिंदा दिल तरीके से जीने लगता है, मगर मोजेन अभी भी अपने इंसल्ट का बदला लेने के बाद मन में ठाने होता है। एक रोज और रे के दो डेव को मोहरा बनाकर उसे रे को मारने बोलता है। ऐसा करने पर उसको इस जेल में भाग जाने में मदद करेगा ऐसी गारंटी भी देता है, मगर डेव अपने दोस्त के एहसानों को याद कर उसे मारे बिना ही अपने बराक में चला जाता है। ये देख मोजेन को काफी गुस्सा आ जाता है और वो डेव का गला दबाकर उसे मार देता है। अपने दोस्त की मौत की खबर सुनकर रे का कंट्रोल छूट जाता है और मोजेन के गैंग के सामने जाकर उनके एक साथी को एक ही पंच में मार देता है। ये देख वहां खड़े सभी लोग डर जाते हैं। इतने में टोनी के गैंग के मेंबर भी रे के सपोर्ट में खड़े हो जाते हैं। इसके बाद रे सीधे मोजेन को चैलेंज करता है कि अगर दम है तो मुझसे अकेले में भिड़ के बता। फिर उन दोनों के बीच फाइट शुरू होती है। ये नजारा जैक अपने केबिन से देख रहा होता है। वो जानबूझकर अपने ऑफिसर्स को इस फाइट को अनदेखा करने का इशारा करता है। एक लंबी फाइट के बाद रे अपने अपोनेंट मोजेन को काफी बुरी तरीके से नीचे गिराता है। उसको अपने हाथों में जकड़कर मारने ही वाला था, मगर अपने दोस्त डेविड के इशारे के बाद वो उसे उसी हालत में छोड़कर निकलता है।
तभी वहीं पर एक चाकू से मोजेन जा रहे रे पर पीछे से हमला करने ही जा रहा होता है। तभी डेविड बीच में आकर वो वार अपने पीठ पर ले लेता है। तभी दूसरे गैंग का एक आदमी मोजेन को मार देता है। इसके बाद इस वारदात के लिए रे को दोषी मानकर वार्डन विलियम उसे जेलर जैक के केबिन में ले जाता है। जैक उसे बताता है कि तुम्हारा जेल के अंदर का बिहेवियर अच्छा नहीं था, इसलिए तुम्हारी सजा और तीन सालों के लिए एक्सटेंड कर दी गई है। तब रे उसे गुस्से में बोलता है कि तुम बड़े हरामी हो, पैसों के लिए तुम अपने घर वालों को भी बेच दोगे। तब हंसते हुए जैक उसे बताता है, सही पहचाना, मैं ये सब पैसों के लिए ही कर रहा हूँ। फिर वो सब सच सच बताता है कि उसे फॉक्स के डैडी हार्वी ने पैसे दिए थे। सब सच सुनने के बाद रे काफी जोर जोर से हंसने लगता है। जैक को लगता है शायद रे को मेंटल अटैक आया है, इसलिए वो अपने गार्ड्स को आवाज देता है। तब वहां से वार्डन विलियम कुछ स्पेशल इन्वेस्टिगेशन ऑफिसर्स के संग अंदर एंटर करता है। तभी रे उसे अपने कपड़ों के नीचे छुपाया मोबाइल दिखाता है, जिसमें उन दोनों के बीच की गई सारी बातें रिकॉर्ड हो गई होती है। जैक के साथ ऑफिसर रिको और ड्यू को भी अरेस्ट किया जाता है। रे को डेढ़ साल पूरा हो जाने पर वहां से रिहा किया जाता है। रे अपने दोस्त डेविड को हॉस्पिटल जाकर मिलता है, जो अभी ठीक था। वो उसे बताता है कि उसने चुराए हुए पैसे कहाँ छुपाए हैं। और रे को बोलता है, मैं तो शायद जिंदगी भर अब जेल में ही रहूंगा, तुम इन पैसों को ले लो और इसमें से आधी रकम मेरे बेटी को दे दो और उसे कहो मैं उसे काफी मिस करता हूँ, हो सके तो मुझे कभी मिलने आए। रे जेल से बाहर आने के बाद केली को मिलता है। फिर वो दोनों डेविड के बताए जगह जाकर उन पैसों को ले लेते हैं। फिर प्रॉमिस के अनुसार और डेविड की लड़की को वो पैसे देकर उसके डैडी का मैसेज बताता है। वो देख उस लड़की के आंख में आंसू आ जाते हैं। फिर मिले पैसों की मदद से रे अपनी बाकी जिंदगी काफी मजे से केली संग बिताता है। इसी सीन के साथ ये स्टोरी यही खत्म होती है। तो दोस्तों, अगर आप मेरे चैनल पे नए हो तो मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर मुझे सपोर्ट ज़रूर करें। साथ ही आपका फीडबैक, सजेशन, मूवी रिक्वेस्ट मुझ तक comment बॉक्स के जरिए पहुंचाना ना भूलें। अब वक्त है आपसे विदा लेने का। Good bye.